पहले जैपुर में अंदेखा किया और अब चित्तोडगड में भी मोदी ने वसुंद्रा से आखे फिर ली आखिर मोदी की मन्सा क्या है समझने वालों के लिए इसारा ही काफी है मंच पर मोदी और मोदी के दाहिने ओर केंद्रिय मंत्री अर्जुन राम मेखवाल उनके भगल में नेता प्रतिपक्स राजेंदर सिंगरा ठोड और सबसे किनारे वाली सीथ पर वसुंद्रा राजे बैठी थी तस्वीरे साब बया कर रही थी कि वसुंद्रा अब किनारे लग चुकी है आज चेतोडगड में मोदी की रेली में जो कुछ भी दिखा उसे महरानी की रही सही उम्मीद भी सायद तूट सी गई मोदी मंच पर आये भासन दिया और कॉंग्रेस पर ताबड तोड एक के बाद एक हमले किये पेपर लेक करप्शन महिलाओं पर अत्यचार पत्थरवाजी लचर कानून विवस्ता के मुद्दे पर मोदी ने कॉंग्रेस सरकार पर चुन चुन कर हमला बोला मोदी ने मंच पर अपनी पार्टी के सिर्फ एक ही नेता गा नाम लिया वैथे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोसी साथी मोदी ने यह भी कहा कि चुनाव में कोई चहरा नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ कमल के फूल पर चुनाव होंगे और पार्टी के सारे निता बस पार्टी का चुनाव चिन लेकर ही चुनावी रण में कूदेंगे साथियों मोदी की हर गारंटी को हर बूद तक पहुंचाना है और इस चुनाव में हमारा एक ही चहरा है और वो चहरा है कमल इस कमल को ही भारी महमत से जिताना है और हम इस कमल के नित्रत्म में कमल के निशान से राजस्तान का भाग्य भी तेजगती से आगे बढ़ाएंगे हमारी उमीद कमल है हमारा उमीदवार कमल है हम कमल खिलाएंगे बाजपा को जिताएंगे